नवश्कार दोस्तों आप देख रहें क्रिएटिव फार्मिंग और मैं आपका दोस्त अजय आप सभी का हादिक स्वागत करता हूं दोस्तों आज का वीडियो कुछ ऐसा है मैं आपको आज हर्वेश्टियर किस प्रकार से बनाया जाता है इसके सारे इस्टुमेंट किस तरह स इसको कुछ नहीं करना सिर्फ एक ही काम करना है यापको वीडियो अंग तक देखना है और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी क्योंकि आपको फार्मिंग से रिलेटेट हर जानकारी इस चैनल के मादन से आपको मिलती रहें तो दोस्तों इसमें सबसे पहले तो इसका इस्ट्रेक्चर तयार किया जाता है कि कौन सा पार्ट कहां लगेगा सही तरीके कहां फिट होगा इसको इस्ट्रेक्चर तयार करने के बाद इसको कुछ इस पेकार से बिल्डिंग किया जाएगा अच्छी तरीके से बिल्डिंग करके इसका इस्ट्र सीपिक्षड तियार हो जाता है तिसको जंग रोधक में डुबाया जाएगा अच्छी तरह से साफ किया जाएगा जैसा की आप देख तारह थ को यहां पास इसको डुबाके इसको अच्छी से जंग रोधक बनाया जाएगा जिससे क्या समय बीश्यảiride हर्वेश्टर पर जंग ना लगे क्योंकि हर्वेश्टर जायतर बाहर खड़ा रहता है इस करने से इसको जंग से बचाने के लिए इस तरह से किया जाता है इसको करने के बाद इसको अच्छी तरह से वास किया जाता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं जिससे कि इसमें लगी ह जा रहा है जैसा कि आप वीडियो पे देख पा रहे हैं इस तरह से वास करने के बाद इसमें पेंट किया जाएगा दोस्तों पहले एक प्राइमरी पेंट होगा जो की काला या ग्रे कलर करेगा इसके बाद इसमें फाइनल कोटिंग होती है जो आपका यह तो जैसे हरा रहता ह या पीला हो गया इस तरीके से इसके बाद इसमें कोटिंग की जाएगी जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें ग्रे कलर की कोटिंग की जा रही है और इसके जितने भी इस टेक्चर रहते हैं सारे बेल्ट के उद्वारा चलते रहते हैं और बारी बारी से सब ही में पेंट किया जाता है इसके बाद इसके जितने भी पुरजे रहते हैं कटर हो गया जितने भी स्टुमेंट रहते हैं जितने भी इसकार में किया जाएगा और इसको जैसे आफ वीडियो पर देख पारहे हैं पुछ इस प्रकार से इसमें फाइनल प्रेंट जो किया जाता है उसकी सही से साइनिंग है कि नहीं इसको टेस्ट किया जाता है इसके बाद इसमें अधर काम किया जाता है जैसे कि इसका इंजन इसका धमदार इंजन बनाने का काम पहले किया जाता है जैसे कि आप वीडियो प ओगया और यह नियुकर है सब्सक्राइब इसमें seven और इसमें एक दूर ओगया हूं गया ओर इसके बाद इसमें आता है ब्रांडिंग का जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें अपना श्टीकर लगाया गया है सोनाली का हर कंपनी अपना अलग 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 ब्रांड का अपना श्टीकर लगाती है इसके बाद इसके कुछ फाइनल इस तरह से रेडी हो जाता है इसके सारे पार्ट्स लगाने के बाद इसमें देखा जाता है कि इसके कहीं कोई पार्ट्स रह तो नहीं गया जैसे बैरिंग है इसमें फाइन वेल्ट हो गया इसको अच्छे जांचने के बाद इसकी ट्रायल लिया जाता है इस हार्वेश्टर सही से वर्क कर रहा है सही से चल रहा है इ कुछ इस प्रकार से बाजार में सेल करने के लिए डीलर के पास पहुंच जाता है इसके बाद यह आप तक पहुंचता है तो दोस्तों आज के वीडियो आपको कैसा लगा आप लाइक करें शेयर करें और अपनी जो भी प्रतिकिया है आप हमें कमेंट बाक्ष दोरा आप हमें रहे क्रियेटियो फार्मी